नमस्कार, हिंदी आचारे चैनल पर आप सबका स्वागत है स्टूडेंट्स, आज हम एक साइंटिस्ट के बारे में पढ़ेंगे आटो वान क्वेरेक तो हम जानते हैं कि जो रबर सकर होता है, अगर हम उसको वाल के उपर चिपका दें तो वाल और उसके बीच में जो हवा है, वो सारी एसकेप कर गई तो जो रबर सकर को हम दिवार से खीचते हैं, तब हमें एक फोर्स लगानी पड़ती है अब यह जो फोर्स है, वो एटमस्फेरिक प्रेशर से ज़ादा होनी चीए अगर हवा ना हो, तो इस रबर सकर को एक बार दिवार पर लगा देने के बाद वापिस नहीं खीचा जा सकेगा अब इस चीज़ को उधारन के साथ समझाया जर्मनी के एक साइंटिस्ट ओटो वॉन गोरेक जिनका नाम था उन्होंने 17th सेंचरी में ये चीज़ प्रूव की उन्होंने दो मिटैलिक हेमिस्फेर्स लिए यानि की धातू के दो आधे गोले लिए और पंप से उन दोनों के बीच की सारी हवा बाहिर निकाल दी अब इन दोनों हेमिस्फेर्स के बीच हो गया वैक्यूम तो उन्होंने दोनों तरफ आठाठ घोड़े लगाए इनको अलग करने के लिए लेकिन वो उनको अलग नहीं कर सके वैक्यूम की वज़े से